आज हम टेम्परेरी hand stitch देखेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले इवन basting stich का यूज़ करेंगे। सबसे पहले हमने इसके लिए एक स्ट्रेट लाइन खींची है और दो लेयर्स लिए हैं। इसमें निडल को इस तरीके से फंसाते हुए अब हम वन फोर्थ इंचेस की डिस्टेंस पे इवन hand stitch लगाना स्टार्ट करेंगे। इसमें हमें ध्यान रखना है ऊपर जितना गैप होगा अंदर की तरफ भी उतना ही गैप आना चाहिए। इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे और इसे पूरी धीरे धीरे पूरी में स्टिच करेंगे। ये हमारा इवन hand stitch होगा। इसमें दोनों तरफ इक्वल धागा आता है, बराबर, ना ऊपर कम आता है ना नीचे धागा कम आता है। इसका यूज़ हम कोट बनाने के लिए जो लाइन होती है उसमें करते हैं, जहाँ पे किनारे इजीली टिक सकें। ये हमारी इवन hand stitch हो गई है, इवन basting stich. ये अब हम अनइवन यूज़ करेंगे। इसके लिए हमने उसी तरीके से धागा डाला और इस तरीके से ही यूज़ किया। बस इसमें अंतर ये होगा कि इसमें ऊपर की जो सिलाई होगी वो बड़ी होगी और नीचे छोटे-छोटे टाँके नज़र आएंगे। नीचे की जो स्टिचेज़ है वो काफ़ी कम दिखाई देगी और ऊपर की स्टिचेस काफ़ी बड़ी दिखाई देगी। इसका यूज़ जो होता है वो सिल्क वाले जो कपड़े होते हैं जो खिसकते हैं आपस में, उनके लिए यूज़ होता है ये। हमेशा निडल का ध्यान रखें, निडल पतली हो जो आगे की तरफ से पैनी और पतली हो, इस तरीके के निडल का यूज़ करेंगे हम ऐसे basting stich करने के लिए। ये हमारा अनइवन हो गया। अनइवन में देखिए कितने छोटे टाके हैं और इस तरीके से हमने नॉट लगाया और अब हम इसे कट कर लेंगे। अब हम आते हैं डायगनल पे। जो डायगनल होती है जहाँ पे दो स्टिचेस लगनी होती है वहाँ पे ये यूज़ होती है। इस तरीके से तिरछी सिलाई लेते हैं और इसे लगाते हैं। तिरछी सिलाई लेने से दो basting stich होने की जो स्पेस होती है वो बच जाती है और वहाँ पे एक ही डायगोनल stitch लगती है। ये टाका भी वन फोर्थ इंचेस का होता है, इस तरीके से लगता है। इसे लाइनिंग और इंटरलाइनिंग के लिए यूज़ किया जाता है।
इससे फैब्रिक को फोल्ड करके दबाया इजी वे में जाता है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। इसके सिवा एक टेलर का टेलर stitch भी होती है, जिसको टेलर का टाका कहते हैं। ये जो कटिंग वाले कपड़े होते हैं उनके ऊपर जो डिज़ाइन होती है उसको stitch करने के लिए किया जाता है। वो टेका टे, टेलर का टाका या टेलर stitch कहलाती है। ये टेम्परेरी स्टिचेस हैं जिन्हें हम बाद में रिमूव कर लेते हैं। ये सब कपड़े को बाद में बनने के बाद गारमेंट के खोल ली जाती है, इसलिए ये इस तरीके से हाथ से ही लगती है। ये हमारा कंप्लीट हो गया है। ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये देखिए, इवन इस तरीके से, अनइवन इस तरीके से और डायगोनल इस तरीके से।